आज मैं बताऊंगा आपको पीएलसी रिडंडेंट सिस्टम क्या होता है। पीएलसी रिडंडेंट सिस्टम एक ऐसा सिस्टम होता है जब हमारा एक सिस्टम फेल होता है तो दूसरा सिस्टम लाइन में आ जाता है। जैसा कि आप देख पाएंगे वो स्टैंड बाई मोड में काम करता है। स्टैंड बाई मोड बोले तो बैक इमेज की तरह ये रहता है। जब एक सिस्टम फेल होने में ऑटो सिंक्रोनस हो जाता है, उसमें कोई सिस्टम विदाउट इंटरप्ट किए। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारा Allen Bradley का एक सिस्टम लगा हुआ है, ये पावर सप्लाई मॉड्यूल है। इसके बाद एक कंट्रोलर लगा हुआ है जो देख पा रहे हैं आप लॉजिक्स 5574। इसके बाद ईथरनेट मॉड्यूल है जो कंट्रोल नॉट मॉड्यूल है, ईथरनेट मॉड्यूल है, रिडंडेंस मॉड्यूल है। रिडंडेंसी मॉड्यूल के ऊपर आप देख पाएंगे सिंक्रो। ये सिंक्रो क्या है हमारा, जो हमारा नीचे बैक साइड, नीचे की साइड आप देख पाएंगे जो बैक प्लेन है उसके साथ कम्युनिकेट कर रहा है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये सिस्टम प्राइमरी के रूप में काम कर रहा है, ऊपर वाला सेकेंडरी के रूप में काम कर रहा है। दोस्तों प्राइमरी और सेकेंडरी में जब क्या होता है, जब हमारा दोनों में सेम सिस्टम, जो प्राइमरी देख पा रहे हैं इसमें और जो ऊपर देख पा रहे हैं बैक प्लेन, उसमें दोनों में सेम पीएलसी का लॉजिक पड़ा हुआ है, मतलब डाला हुआ है प्रोग्राम। अगर एक सिस्टम फेल होना होता है तो दूसरा सिस्टम ऑटो सिंक्रोनस हो जाता है। यही हमारा पीएलसी रिडंडेंस का मेन फंक्शन होता है, जिससे कि कोई हमारा प्रोसेस इंटरप्ट ना हो और हमारा स्मूथ प्रोसेस चलता रहे।